नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक दवा के बारे में जिसका नाम है Nurokind d3। जी हाँ, यह दवा बैक प्रोफाइल, ये दवा front profile Nurokind D three. Nurokind D three tablet किस लिए दिया जाता है, किस काम आता है, कैसे काम करता है, साइड इफेक्ट्स क्या है, सारे के सारे जानकारी इस video में आपको मिलेगा, तो video को अंत तक जरूर देखना। तो देखो विटामिन, ये किस तरीके का टैबलेट है, बेसिकली मैंने कही दिया विटामिन है, मतलब विटामिन और मिनरल सप्लीमेंट है Nurokind d3। इसके, इसमें ये आपको एज ए सप्लीमेंट के तौर पे मिल जाएगा, ओवर द काउंटर ड्रग के तौर पे शायद किस, किसी किसी जगह पे मिलेगा, किसी किसी जगह पे नहीं मिलेगा, आपको चेक करना पड़ेगा। सॉल्ट कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसके अंदर दो प्रकार के दवा है, एक तो है मिथाइल कोबालामिन जो कि vitamin b12 deficiency के लिए है, और विटामिन डी थ्री है। तो vitamin b12 है और विटामिन डी थ्री है, बेसिकली vitamin b12 और डी थ्री, और दोनों प्रकार की डेफिशिएंसी भारत में बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है। तो इस टैबलेट की जरूरत दिन ब दिन, साल भर साल बढ़ता रहेगा, ना तो घटेगा। तो ये चीज याद रखना। अब बात करते हैं Nurokind d3 की यूज, इस्तेमाल के बारे में। देखो हिंदुस्तान में जो सबसे बड़ा दो मिनरल और विटामिन की डेफिशिएंसी है वो विटामिन डी की डेफिशिएंसी और vitamin b12 की डेफिशिएंसी। और आपके सामने एक एग्जाम्पल है जिनमें दोनों डेफिशिएंसी बरकरार है। Thank you for that. I have vitamin B twelve deficiency as well as vitamin D three deficiency. D three इसलिए है कि बाहर निकलता नहीं हूँ, घर से सब कुछ होता है, घर में ही लाइट दिन भर सन लाइट आता ही नहीं है स्किन पे, तो मिलता नहीं है, उससे डेफिशिएंसी। और पर्टिकुलरली डेफिशिएंसी मैंने चेक किया आफ्टर कोविड, उससे पहले चेक नहीं करता था, तभी से चेक करना स्टार्ट किया तो पता चला कि विटामिन डी थ्री की डेफिशिएंसी है और बी ट्वेल्व का भी डेफिशिएंसी है। और बी ट्वेल्व deficiency के कारण जो है आपको नींद आने में भी दिक्कत होता है, जो मैं भी, मुझ में भी होता है एज एन इंसोम्निया, वो भी बढ़ सकता है क्योंकि न्यूरोलॉजिकल फंक्शंस में दिक्कत आ सकता है vitamin b12 की डेफिशिएंसी के कारण। तो यहाँ पे ये दोनों डेफिशिएंसी को एक साथ टैकल करने वाला एक दवा है Nurokind d3। देखो न्यूरोकाइंड बोल के अलग दवा है, डी थ्री न्यूरोकाइंड जो आता है वो विटामिन डी थ्री के साथ आता है। तो आप देख लेना कि कौन कौन सी आपको लेना है। मतलब बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना, खुद को ओवर प्रिस्क्राइब करते हैं, खुद को ओवर विटामिन या ओवर मिनरल्स लेते हैं। मेरे पास हर दिन बहुत सारे मेल्स आते हैं और यूट्यूब कमेंट्स आते हैं जहां पर लोग पूछते हैं कि मैं ये एक्स वाई जेड सप्लीमेंट ले रहा हूं, उसके साथ क्या मैं ये टैबलेट ले सकता हूँ, ये क्या ये सप्लीमेंट ले सकता हूँ। तो मैं एक ही बात आपको कहूँगा, कोई भी सप्लीमेंट आप लो, दिन में जो मैक्सिमम रेटेड जो आपको लेना चाहिए आपके एज के हिसाब से, आपकी हाइट के हिसाब से, बी एम आर के हिसाब से, उससे ज़्यादा आपको नहीं लेना है। इसके लिए अलग से video मैं आपके लिए बनाऊंगा, मगर अभी के लिए आप ध्यान में रखना कि अगर आप विटामिन डी थ्री और बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी से जूझ रहे हो, कमियां से जूझ रहे हो, तो आप इस टैबलेट को ज़रूर ट्राई करें। अच्छा टैबलेट है इसको काम करने के लिए, क्योंकि मिथाइल कोबालामिन जो है वो vitamin b12 है और डी थ्री भी इसमें है, तो ऑटोमेटिकली वो हेल्प करेगा। तो बेसिकली कौन कौन सी हेल्प करता है, नर्व हेल्थ, जो ओवरऑल नर्व हेल्थ है उसको रेगुलेट ठीक रखने में, काम करने में मदद करता है।
शरीर के अंदर जो खून होता है ना, हमारे खून खून को तैयार करने के लिए भी विटामिन डी थ्री और बी ट्वेल्व का अच्छा रोल है। और विटामिन डी थ्री अपना जो हड्डियाँ होता है, हड्डियों को मजबूत करने के लिए भी बहुत ज़्यादा काम करता है। तो इसीलिए नर्व हेल्थ, खून तैयार होना और हड्डियों के हेल्थ, ये तीनों प्रकार के बहुत ही महत्वपूर्ण काम के लिए विटामिन डी थ्री और बी ट्वेल्व जो कि Nurokind d3 में मौजूद है, ये दिया जाता है, ये काम करता है। ओके, अब बात करते हैं इसकी साइड इफेक्ट्स के बारे में। देखो अगेन बात ये होता है कि अगर आप नॉर्मल रेगुलर आपके प्रिस्क्राइब किया हुआ अमाउंट ले रहे हो तो कुछ नहीं होगा, और खूब रेयर ओकेशन में क्या हो सकता है ना, कोई इंडाइजेशन वगैरह हो सकता है, हो सकता है कॉन्स्टिपेशन हो जाए, कुछ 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 दफ़ा ये होता है। और किसी किसी लोगों में एलर्जी हो सकता है, क्योंकि एलर्जी जो है किसी भी सब्सटेंस से हो सकता है। तो अगर आप एलर्जी हो तो मिथाइल कोबालामिन और विटामिन डी थ्री तो आपको लेना नहीं पड़ेगा। अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में विटामिन डी थ्री आप ले रहे हो, ऐसा लग रहा है कि यार विटामिन क्या है, ओवर द काउंटर है, विदाउट प्रिस्क्रिप्शन मिल रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा ले लो, क्या होगा, अच्छा तरीके से काम होगा। एक चीज़ ध्यान में रखना कि शरीर को जितना लेना चाहिए उतना ही वो लेगा। अगर आप ज़्यादा लोगे तो वो शरीर नहीं लेगा, वो निकाल ही देगा शरीर से। तो अगर ज़्यादा लोगे उससे नेगेटिव ये होगा कि विटामिन डी टॉक्सिसिटी बोल के एक सिचुएशन होता है। क्या है वो, वो उसके लिए अलग वीडियो मैंने बनाया है विटामिन डी थ्री डेफिशिएंसी को लेकर, वहां पे आप देखना। विटामिन डी थ्री टॉक्सिसिटी हो जाएगा आपको, उससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकता है। इसीलिए प्रेस्क्राइब डोज से ज़्यादा डोज मत लीजिए, एक बार डॉक्टर के पास जाइए, डोजेज डिसाइड करिए डिपेंडिंग अपॉन योर डेफिशिएंसी, उसके बाद ही आप लो। और अगर आप ठीक ठाक खाना से आप सबको मिल जाता है, आप नॉर्मली लाइट सनलाइट में जाते हो, धूप में जाते हो, तो विटामिन डी थ्री शरीर में तैयार होता है, तो कोई ज़रूरत ही नहीं है, क्यों लेंगे। इसका जो प्राइस आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा प्राइस ही है ये, वन फिफ्टी सिक्स रुपीज़ अप्रॉक्सीमेटली। दस टैबलेट का दाम एक सौ छप्पन रुपये, that means पर टैबलेट फिफ्टीन पॉइंट सिक्स, सोलह रुपए के आसपास होता है एक टैबलेट। बहुत बहुत ज़्यादा प्राइस है एक्चुअली। ये पूरा गेम चल रहा है इंडिया में कि ये विटामिन सप्लीमेंट को बेचना है ज़्यादा से ज़्यादा प्राइस देकर, जो आसानी से मुफ्त में मिलता है। बाहर धूप में जाओ विटामिन डी थ्री हो जाएगा। हाँ, वहाँ पे आप सनस्क्रीन लगाना पड़ेगा क्योंकि वहाँ पे कुछ साइड इफेक्ट्स होता है, लोग वही कहेंगे, वही करके फार्मा कंपनी बेचते हैं कि आपको कैंसर हो सकता है, स्किन कैंसर वगैरह, ये वो ये वो, क्योंकि इसमें यूवी रहता है व्हाटएवर। मगर आज तक पुराने ज़माने के लोग देखें जो बाहर खेती करते थे, बाहर रहते थे, उनको कभी ये सब ज़रूरत ही नहीं पड़ा, खाने से ही सब कुछ आ जाता था, विटामिन बी ट्वेल्व भी आ जाता था। तो यहाँ पे नहीं आएगा तो फिर आप इस्तेमाल करना, otherwise don't go for it. तो इफेक्टिविटी की बात करें तो मैंने इसको ट्राई किया खुद। आ, मैंने नॉर्मली विटामिन डी थ्री अलग से और बी ट्वेल्व अलग से ट्राई करके देखा, सिर्फ न्यूरोकाइंड लेके और डी थ्री अलग से लेके, अपराइज डी थ्री बोल के। फिर उसके बाद मैं कम्बाइनेशन में भी ट्राई करके देखा, खास मुझे कोई फ़र्क नहीं लगा।
और ये जो सप्लीमेंट्स होता है, ऐसा नहीं कि लेने के बाद आपको कुछ फील होगा, ऐसा कुछ फील नहीं होता। मुझे तो पर्टिकुलरली कोई फीलिंग नहीं आया, ऐसा नहीं कि मैंने इंसोम्निया जो चल रहा था वो लेने के बाद ठीक हो गया, ऐसा नहीं हुआ। मैंने कंटिन्यूस अभी भी ले रहा हूँ because I am still vitamin D three deficient and B twelve deficient. हालांकि बहुत ज़्यादा मेकअप कर चुके हैं हम कंटिन्यूसली लेने के साथ साथ, मगर फिर भी अभी लेना पड़ रहा है। तो इस्तेमाल किया, उसका रिजल्ट जो है आप फील नहीं कर पाओगे ज़्यादा केसेस, मतलब पहले एक दो महीने तीन महीने तक फील नहीं करो, शायद एक साल यूज़ करने के बाद आप फील करो, और जो रिपोर्ट आएगा उसमें आप फील करोगे कि हाँ बॉडी में जितना विटामिन डी थ्री होना चाहिए था वो पहले क्या था, यूज़ करने के बाद क्या है। अगर देखे हो कि आपके बॉडी में नहीं बढ़ रहा है विथ द प्रॉपर यूज़, तो आप इसको चेंज करके दूसरे मेडिसिन ले सकते हो। अब बात करते हैं कि ये जो दवा है ना nurokind plus, इसके सब्सटीट्यूट मेडिसिन क्या आता है। देखो यहाँ पे nurokind plus बोल के आता है, वो भी एक सब्सटीट्यूट दवा है। यहाँ पे कोबाडेक्स बहुत ही एक फेमस मेडिसिन है, कोबाडेक्स फोर्ट, कोबाडेक्स फोर्ट आप ले सकते हो। उसके साथ आप हो रिनर्व प्लस बोल के एक दवा आता है, तो रिनर्व प्लस, nurokind plus और कोबाडेक्स फोर्ट, ये तीन अलग अलग सब्सटीट्यूट मेडिसिन है जो कि nurokind d3 को सब्सटीट्यूट कर सकता है। आप चाहे तो nurokind d3 ले सकते हो या फिर सिर्फ न्यूरोकाइंड लेके भी टेस्ट कर सकते हो, उसका प्राइस थोड़ा कम होता है, मगर उसमें सिर्फ vitamin b12 मिलेगा, वहाँ पे डी थ्री नहीं मिलेगा। तो आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा। अगर इस मेडिसिन के बारे में आपको जानकारी ठीक ठाक से मिला और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे बहुत सारे इमरजेंसी दवा के बारे में आप जानकारी ले सकें और किस काम आता है उसके बारे में जान सकें। और वीडियो अच्छा लगा तो शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ। और मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।